हे एवरीवन, इस Video के अंदर class 12 economics के पूरे के पूरे सिलेबस से वेरी वेरी Important topics बताऊंगा दोनों बुक से, ठीक है। notebook निकाल के मार्क कर लो या फिर लिख लो इन सभी के सभी Topics को, बहुत ही काम के हैं। यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन आए हैं CBSE के अंदर, ओके। और इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करना इन सभी Topics की, इन Topics को फर्स्ट प्रायोरिटी देना, ओके। फिर स्टार्ट करते हैं। बाकी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन ऑन कर दो, ठीक है। और ऐसी काम की वीडियोस लगातार humanities lover पे अपलोड हो रही हैं, आपको बहुत ही हेल्प प्रोवाइड होगी, मिलेगी इन Video से आपके 2024 के board exam में। चलिए फिर स्टार्ट करेंगे। उससे पहले आप देखो मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन। हमें दो बुक्स देखने को मिलती हैं, एक तो Macroeconomics देखने को मिलेगी और एक है Indian Economic Development। आप देखो मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट वाइज गिवन है Macroeconomics के अंदर कि ये पर्टिकुलर यूनिट 10 नंबर की पूछी जाएगी, 6 मार्क की, ऐसे करके आप इसको एक बार पॉज करके रीड कर लो, ठीक है, जिससे आपको एक क्लैरिटी मिल जाए कि किस यूनिट से कितने मार्क्स का आने वाला है, उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी तैयारी करनी है, राइट। तो 40 मार्क का इस वाली बुक से आएगा और 40 मार्क का आप देखोगे Indian Economic Development, इसमें भी यूनिट्स गिवन है। अब आप ये देख सकते हो कि हमारा जो लास्ट वाला चैप्टर है ना, this one, development experience of India, एक कंपैरिजन विद नेबर्स, चाइना के साथ और पाकिस्तान के साथ जो कंपैरिजन हमने किया है, राइट, इंडिया का, इंडिया की इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, वेरियस डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स का, तो ये वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। 8 मार्क का यहाँ से पूछा जा रहा है, तो इसको आपको अच्छे से पढ़ना है, राइट। तो I hope आपने Video पॉज करके इस चीज़ को देख लिया है। आगे हम बढ़ेंगे और मैं आपको टॉपिक बताऊंगा। Topics को प्रॉपर तरीके से आपको करना है, राइट। तो यूनिट वाइज ही मैं चलूंगा। अब देखो, आप मान लो कोई दूसरी रेफरेंस बुक फॉलो कर रहे हो, उसमें आपको ये Topics नहीं मिल रहे एज इट इज, तो मैं आपको Topics की Details भी बताऊंगा थोड़ी बहुत, ताकि आप अपनी notebook में साइड में लिख लो कि टॉपिक के अंदर भी मुझे क्या क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। तो Video को मिस मत करना, स्किप मत करना एक भी पॉइंट, पूरा अच्छे से देखना, ठीक है। जो भी मैं आपको चीज़ें बताऊंगा काफ़ी काम की चीज़ें हैं, स्किप कर दोगे तो कोई पार्ट मिस हो जाएगा, ओके। कोई टॉपिक कितना पढ़ना है, ठीक है, कहाँ से पढ़ना है, वो सारी की सारी चीज़ें बताऊंगा, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वो भी यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा इस Video के अंदर। तो आप पहली यूनिट देखोगे Macroeconomics के अंदर, जो कि है national income and related aggregates. ये पर्टिकुलर जो यूनिट है इसके अंदर जो Important Topics है वो मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि इंटरमीडिएट गुड्स हैं और फाइनल गुड्स हैं। अब इसमें देखो ना, डिफरेंस बिटवीन आ सकता है आपसे, तो आपको पता होना चाहिए और आपसे पूछ लेंगे कि ये पर्टिकुलर गुड क्लासीफाई करो, इंटरमीडिएट है या फाइनल है, और एग्जाम्पल मतलब उसके रीजन भी बताओ, तो ये चीज़ भी आ सकती है, ओके। तो आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ना है। वैसे ही स्टॉक्स एंड फ्लोज के बीच में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, राइट, डिफरेंस पता होना चाहिए। साथ में आपको पता होना चाहिए कि बेसिकली अगर आ जाता है कि क्लासीफाई करो ये पर्टिकुलर चीज़ स्टॉक है या फ्लो है, ओके, क्योंकि एमसीक्यू बन जाता है, तो आपको रीजन भी पता होना चाहिए, यानी कि आपको कंसेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए। Economics is about the concepts, all about the concepts. तो आपको प्रॉपर अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर है ना, तो कैसे भी इनडायरेक्ट क्वेश्चंस Economics में आएंगे, जो कि थोड़े बहुत इनडायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं CBSE के अंदर, वो उनके आंसर आप आराम से कर पाओगे।
बड़ी बड़ी स्टेटमेंट मिल जाएंगी, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, पैसेज बेस्ड क्वेश्चन मिल जाएंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है ना तो आप आराम से उन क्वेश्चन के आंसर दे सकते हो। वो मैं बताऊंगा इस Video के अंदर आपको कैसे करना है, राइट। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है जो कि लॉन्ग मार्क्स में आ सकता है, 4 मार्क के अंदर, 6 मार्क के अंदर, लॉन्ग मार्क के अंदर, that is circular flow of income. तो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के अंदर आपको ना डायग्राम बनाना आना चाहिए, डायग्राम आपको पता होना चाहिए कैसे बनाना है, और रियल फ्लो मनी फ्लो के बीच में डिफरेंस, राइट, प्रॉपर तरीके से। उसके बाद कौन सी चीज़ें इंक्लूड होती हैं नेशनल इनकम के अंदर और कौन सी डोमेस्टिक इनकम के अंदर, और आपको इसका जो रीज़न है वो भी पता होना चाहिए। अब मुझे मालूम है कि ये वाला टॉपिक थोड़ा कंफ्यूजिंग है कि कौन सी चीज़ इंक्लूड होती है कौन सी नहीं होती। मैं एक Video लेकर आऊँगा वन शॉट, अगर आप कमेंट करोगे इस Video के नीचे कि वन शॉट वीडियोस लेकर आ जाओ, जो भी चीज़ें मैं आपको वहाँ पर बताऊंगा तो ना आप कर लोगे ना कि भाई ये चीज़ इंक्लूड होगी कि नहीं होगी नेशनल इनकम के अंदर, डोमेस्टिक इनकम के अंदर, उतना आपके लिए इनफ रहने वाला है, उसके बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, राइट। तो ये पर्टिकुलर चीज़ है जो कि आपको फॉलो करनी है। इसके अंदर सारा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, क्योंकि काफ़ी यू नो हम कह सकते हैं बहुत ही डीप टॉपिक है ये, तो इतना आप कर लोगे इनफ रहेगा आपके लिए। तो कमेंट करो इस Video के नीचे, मैं उन वीडियोस को लेकर आ जाऊंगा। आगे बढ़ेंगे, एग्रीगेट्स पता होना चाहिए नेशनल इनकम के एग्रीगेट्स, जैसे कि यहाँ पर ग्रॉस से नेट जाते हैं तो क्या होता है, ठीक है, मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट या फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस, ये सारी की सारी चीज़ें, और नेशनल से डोमेस्टिक, डोमेस्टिक से नेशनल, एनएफआईए वाला कॉन्सेप्ट। तो ये एग्रीगेट्स आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए क्योंकि ये काम आएंगे जब आप ये करोगे, मतलब नेशनल इनकम को कैलकुलेट करोगे। और नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के न्यूमेरिकल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी मेथड्स है, तीन मेथड्स हमने पढ़े हैं, एक तो वैल्यू एडेड मेथड है जिसको प्रोडक्ट मेथड भी कहते हैं, और एक है एक्सपेंडिचर मेथड, और एक है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इनकम मेथड। तो तीनों मेथड्स को आपको पता होना चाहिए, तीनों मेथड के जो भी फॉर्मूले हैं, फॉर्मूले आपको पता होना चाहिए, और थोड़े बहुत प्रिकॉशंस भी पढ़ लेना। प्रिकॉशंस ना कभी-कभी आ जाते हैं, अब प्रिकॉशन में आप देखोगे कॉमन चीज़ें ही हैं, कुछ कुछ कॉमन चीज़ें हैं, वही आप पढ़ लोगे तो कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। प्रिकॉशंस पढ़ लेना, तीनों मेथड्स के फॉर्मूले, और 5 से 6 टाइप के या दस, 10 अगर आपको टाइम मिलता है तो 10 न्यूमेरिकल्स हर मेथड के लगा लेना, प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि न्यूमेरिकल आते हैं, राइट। और में आ सकता है कि थ्योरी आ गई प्लस में और करके आ गया आपसे बेसिकली न्यूमेरिकल, तो कुछ भी आ सकता है, दोनों के लिए आपको प्रिपेयर रहना है, प्रिकॉशंस और ये दोनों की दोनों चीज़ें आपको पढ़नी है। अब इसमें नॉमिनल जीडीपी जो है और रियल जीडीपी के बीच में यहाँ पर डिफरेंस बिटवीन आपको आना चाहिए, राइट। उसके बाद जीडीपी एंड वेलफेयर वाला मैं कहूँगा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली एक्सटर्नैलिटीज वाला, पढ़ लेना इसको एग्जाम्पल के साथ। अब हमारी दूसरी यूनिट शुरू हो रही है जो कि है मनी एंड बैंकिंग। इसके अंदर हमारा जो मनी वाला चैप्टर है उसमें मनी सप्लाई क्या होती है वो पढ़ लेना, और मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई के अंदर यहाँ पर एम वन, एम वन के अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है, राइट। अब इस चैप्टर के अंदर ना थोड़ा सा आइडिया रखना कि मनी के फंक्शंस कौन-कौन से होते हैं, वन मार्क का आ सकता है, हल्का सा आइडिया रख लेना। जैसे कि फॉर एग्जांपल ऐसे पूछ लेंगे कि मनी एक्ट करती है, मतलब मनी को आप स्टोर कर सकते हो, अ, फ्यूचर में यूज़ करने के लिए, तो फिर बेसिकली कौन सा फंक्शन है मनी का, तो ऑब्वियसली स्टोर ऑफ वैल्यू है, तो इस तरीके से बन सकता है। तो हल्का सा आइडिया रखना मनी के फंक्शंस के बारे में भी। बाकी money supply and measures of money supply important है। उसके बाद है क्रेडिट क्रिएशन या फिर कह लो money creation by commercial banks, table आपको आना चाहिए, यानी कि कैसे यहाँ पर जो कमर्शियल बैंक है वो मनी क्रिएशन या क्रेडिट क्रिएशन करता है, इसमें आपको एल आर आर पता होना चाहिए, पूरा टेबल बनाना आना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको पूरा मिल जाएगा हमारी बुक के अंदर, अच्छे से कर लेना। इसके अंदर कुछ आपको फॉर्मूले भी मिल जाएंगे, जैसे कि क्रेडिट मल्टीप्लायर हो गया या फिर टोटल क्रेडिट क्रिएशन का फॉर्मूला होता है वो पढ़ लेना, वहाँ से न्यूमेरिकल बन सकता है वन मार्क का एमसीक्यू, क्योंकि न्यूमेरिकल ना वन मार्क में भी आ सकते हैं, एमसीक्यूज में आ सकते हैं, राइट। उसके बाद है functions of central bank. Central bank के फंक्शंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि भाई, अ, आपसे देखो ऐसे नहीं बनेगा, ये मतलब Economics है और CBSE वाली Economics है, तो सिंपल क्वेश्चन वो सिंपल नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन कि write any three functions of central bank, नहीं, आपसे किसी पर्टिकुलर पॉइंट का पूछ लेंगे कि हाउ ये पर्टिकुलर चीज कैसे एक फंक्शन है सेंट्रल बैंक का, आरबीआई का, ऐसे बनेंगे क्वेश्चन। तो आपको सारे पॉइंट्स की क्लैरिटी होनी चाहिए, राइट। तो इसमें हमने कई सारे पॉइंट्स की बात करी है, भले वो lender to the last resort हो या फिर, अ, बैंक ऑफ इशू हो, ठीक है। और इसी में ही आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन मिलेगा, किसका, आरबीआई का, जो कि होता है क्रेडिट कंट्रोल मेजर्स। ये वाला स्टार लगा लो उस पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए बैंक रेट क्या होता है, repo rate, reverse repo rate, open market operations, ठीक है, मार्जिन रिक्वायरमेंट्स। यहाँ पर आपको L R R, L R R के अंदर दो चीज़ें आप देखोगे, एक तो सी आर आर होता है और एक एस एल आर होता है। ये सारी की सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, राइट। और ये वाला टॉपिक आपका एक्सेस डिमांड डेफिशिएंट डिमांड वाले में भी आने वाला है, तो इसको यहाँ पर ही कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेना। क्वेश्चन बन जाते हैं कि मान लो अभी आरबीआई ने कुछ टाइम पहले ऐसे बन जाएगा कि न्यूज़ में ये चीज़ आई थी कि आरबीआई ने अभी रिसेंटली क्या किया, 50 बेसिस पॉइंट से ना जो बेसिकली रेपो रेट को बढ़ा दिया, तो उसका कारण बताओ और उसका रिजल्ट बताओ, ऐसे क्वेश्चन बन जाएंगे। तो देखो बड़ी सी स्टेटमेंट दे देंगे आपको, लेकिन पूछा क्या है, वही तो पूछा है ना जो हमने पढ़ा है, तो वही चीज़ें काम आएंगी। बस आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लैरिटी रहनी चाहिए और आपको स्टेटमेंट दे देंगे, घबराने की जरूरत नहीं है, राइट। घबराना नहीं है आपको, स्टेटमेंट्स को देख के बस समझने की कोशिश करनी है कि हमने जो पढ़ा है उसको हम कैसे अप्लाई करेंगे यहाँ पर, और उन्हीं चीज़ों को आपको लिखना है बस। घबरा जाते हैं काफ़ी सारे बच्चे Economics में, there is no need to worry, just try to understand the particular question, concept clear करो, आराम से आप आंसर कर पाओगे। ओके, अब नेक्स्ट यूनिट शुरू हो रही है जो कि है determination of income and employment. ये पर्टिकुलर जो यूनिट है इसके अंदर आपको ना पता होना चाहिए कि A P C, M P C, A P S, M P S, अ, के फॉर्मूले प्लस में इनकी मैक्सिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू। तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा टेबल अपनी बुक में मिल जाएगा, उसको अच्छे से कर लेना। ओके, उसके बाद कंजम्पशन फंक्शन है, सेविंग फंक्शन है, इन दोनों से मैं बोलूँगा बहुत ही ज़्यादा न्यूमेरिकल्स आते हैं। न्यूमेरिकल्स की आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, इनके जो फॉर्मूले हैं उनको अच्छे से पढ़ लेना और न्यूमेरिकल्स की अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, राइट। उसके बाद ये वाला बन जाता है क्वेश्चन कि डिराइव करो derivation of consumption curve from saving curve, या फिर वाइस वर्सा, इसका उल्टा भी कि derivation of consumption, uh, saving curve from consumption curve. तो इसको आपको अच्छे से करना है। इसके अंदर आपको स्टेप्स पता होना चाहिए, आपको कर्व बनाना आना चाहिए, कर्व के ही मार्क्स मिलेंगे, स्टेप्स बताने के ही मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद मल्टीप्लायर का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, मल्टीप्लायर का फॉर्मूला, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आ सकते हैं एमसीक्यूज के अंदर। उसके बाद एक टॉपिक और इंपॉर्टेंट है जो कि एडीएएस अप्रोच है और सेविंग इन्वेस्टमेंट अप्रोच है। इसके अंदर भी आपको कर्व आना चाहिए बनाना, ओके, और किस तरीके से हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं, ADAS approach, saving investment approach, okay. आगे बढ़ेंगे एंड आगे इसी के अंदर आप देखोगे एक चैप्टर, मतलब एक चैप्टर कह लो या फिर इस यूनिट का ही पार्ट है, अलग से चैप्टर है, एक्सेस एंड डेफिशिएंट डिमांड आपको क्या होती है वो पता होना चाहिए, उसका कर्व बनाना आना चाहिए, इन्फ्लेशनरी गैप दिखाना आना चाहिए कर्व में, डिफ्लेशनरी गैप कौन सा होता है, राइट। इसके कारण एक्सेस डिमांड के भी और डेफिशिएंट डिमांड के कारण क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसका और कैसे आप इसको करेक्ट कर सकते हो। और करेक्ट करने के हमने दो मेजर्स पढ़े हैं, एक तो फिस्कल मेजर और एक आप देखोगे मॉनिटरी। दोनों मेजर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। फिस्कल मेजर गवर्नमेंट करती है, मॉनेटरी आरबीआई करता है, और मॉनेटरी के अंदर वही repo rate, reverse repo rate, open market operation वाली बातें होंगी, एलआरआर वाली बातें होंगी। और फिस्कल में टैक्सेस के साथ गवर्नमेंट you know छेड़छाड़ कर सकती है, एक्सपेंडिचर के साथ कर सकती है, वो सारी की सारी चीज़ें। बहुत ईजी चैप्टर है। वो वाला जो चैप्टर था ना, ये पर्टिकुलर दिस वन, इसके साथ कनेक्टेड है ये वाला, जो कि मैंने आपको क्रेडिट कंट्रोल मेजर्स बताए थे, इसके साथ ये चैप्टर कनेक्टेड है। आगे नेक्स्ट यूनिट है government budget and the economy. इसके अंदर आपको ऑब्जेक्टिव्स पता होना चाहिए गवर्नमेंट के बजट के। अब डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनेगा कि भैया objective, right, any three objectives, four objectives, नहीं। आपसे पूछ लेंगे कि कैसे गवर्नमेंट ऑब्जेक्ट, मतलब कैसे गवर्नमेंट बजट के थ्रू इकोनॉमिक डेवलपमेंट का काम करती है या एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का काम करती है, या फिर कोई भी स्टेटमेंट दे देंगे कि फलाने फलाने ईयर में गवर्नमेंट ने इतना खर्चा इस चीज़ पे किया तो कौन सा ऑब्जेक्टिव फुलफिल कर रही है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट अपने बजट के थ्रू। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं Economics में, तो आपको लिखनी वही चीज़ें हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूँ सारे के सारे पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए।
ठीक है, तो ये पर्टिकुलर चीज़ है जो कि आपको फॉलो करनी है। तो सारे के सारे ऑब्जेक्टिव्स पढ़ लेना अच्छे से। बाकी components of government budget, components के अंदर एक तो revenue receipts, revenue expenditure, capital receipts और कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये आपको पता होना चाहिए। इवन यहाँ पर कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं कि आपसे क्लासीफाई करवा लेंगे कि भैया ये पर्टिकुलर चीज़ किसके अंदर आएगी, ये क्या है, ये क्या है, ये गवर्नमेंट का किस टाइप का एक्सपेंडिचर है, किस टाइप के रिसिप्ट है। तो दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए प्रॉपरली, कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। और एक चीज़ और यहाँ पर जो कि मैं आपको बताऊंगा वो है टैक्सेस के बारे में, डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस के बीच में डिफरेंस, ये भी बन जाता है कभी-कभी क्वेश्चन। उसके बाद ना हमने डेफिसिट पढ़े हैं, बजट में डेफिसिट पढ़े थे, एक तो रिवेन्यू डेफिसिट है, फिस्कल डेफिसिट, प्राइमरी डेफिसिट, इसके फॉर्मूले पढ़ लेना। और फिस्कल डेफिसिट जो है ना उसके आप इंप्लीकेशंस पढ़ लेना, ठीक है। सभी के इंप्लीकेशन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी कॉमन चीज़ें हैं इनके अंदर, लेकिन जो फिस्कल डेफिसिट वाला है वो पढ़ लेना और सभी के सभी फॉर्मूले पढ़ लेना, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल्स जो है ना वो बनने की चांसेस हैं, ठीक है, न्यूमेरिकल्स बनने के चांसेस हैं। ओके, आगे आपकी लास्ट यूनिट आ रही है सामने, बैलेंस ऑफ पेमेंट, जिसमें पहला चैप्टर है फॉरेन एक्सचेंज रेट, ठीक है। तो फॉरेन एक्सचेंज वाला जो चैप्टर है उसमें आपको करेंसी एप्रिसिएशन, करेंसी डेप्रिसिएशन क्या होता है वो पता होना चाहिए। आपसे पूछ लेंगे कि भैया इस पर्टिकुलर कंट्री की करेंसी मतलब इतनी थी वैल्यू, फिर इतनी हो गई, तो हमारी, हमारे इंडिया की करेंसी के टर्म्स में क्या हो रहा है, एप्रिसिएशन हो रही है हमारी करेंसी, इंडियन करेंसी, या डेप्रिसिएशन हो रही है उसकी, ठीक है, एप्रिशिएट हो रही है, डेप्रिशिएट हो रही है। तो कैसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। और इसमें आप ये भी पढ़ोगे कि इसका क्या हमारे इंपोर्ट्स पे और एक्सपोर्ट्स पे प्रभाव पड़ेगा, इंपैक्ट पड़ेगा, राइट। उसके बाद फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम आपको पता होना चाहिए। हमने कुछ एक्सचेंज रेट सिस्टम पढ़े थे, फ्लेक्सिबल होता है, इसमें आप फिक्स्ड देखोगे, मैनेज फ्लोटिंग देखोगे, फ्लेक्सिबल वाला इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और आपको पता होनी चाहिए, demand and supply of foreign exchange, यानी डिमांड एंड जो सप्लाई है किसकी, फॉरेन एक्सचेंज की। अब इसमें आपको पता होना चाहिए कि हम लोग सोर्सेज, यानी सोर्सेज का मतलब हम फॉरेन करेंसी की डिमांड कब करते हैं, कब हम उसकी सप्लाई करते हैं, मतलब डिमांड के सोर्सेज, सप्लाई के सोर्सेज। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको रिलेशनशिप भी पता होना चाहिए। रिलेशनशिप किस चीज़ के बीच में, मतलब जो फॉरेन करेंसी है उसके प्राइस, ठीक है, उसके प्राइस और उसकी डिमांड एंड सप्लाई के बीच में रिलेशनशिप। या आपने I hope पढ़ा होगा, यहाँ पर मैं डिटेल में नहीं समझाऊंगा अभी। यहाँ पर रिलेशनशिप का मतलब आपको कि भैया अगर फॉरेन करेंसी की वैल्यू बढ़ रही है या घट रही है तो उसकी डिमांड पे क्या फ़र्क पड़ेगा, और अगर घट रही है बढ़ रही है सेम चीज़ तो उसकी सप्लाई पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये रिलेशनशिप भी आ सकता है और इसमें आपको कर्व बनाना पड़ेगा, कर्व बनाना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद लास्ट चैप्टर आ रहा है जो कि है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स। और ये पर्टिकुलर जो आप देखोगे बैलेंस ऑफ पेमेंट, इसके अंदर आपको कंपोनेंट्स पता होना चाहिए बैलेंस ऑफ पेमेंट के, current account, capital account. Current account में कौन सी चीज़ें आती है, क्रेडिट साइड कौन सा होगा, डेबिट साइड कौन सा होगा, कैपिटल अकाउंट में सेम चीज़ें। और ऑटोनॉमस और अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस के बीच में डिफरेंस क्या होता है, राइट। तो ये थे आपके Macroeconomics के। थोड़ी Video बड़ी हो सकती है क्योंकि मैं खाली Topics ही नहीं बता रहा हूँ, कितना आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो सारी चीज़ें बता रहा हूँ। ओके, तो कॉपरेट करना, स्पीड में करके देख लो, लेकिन अच्छे से Topics की तैयारी करना। आगे बढ़ेंगे, आपकी दूसरी नंबर की जो बुक है वो शुरू हो रही है, जो कि डील करती है विद Indian economic development. इस बुक के लिए मैं ये बोलूँगा कि देखो हमारे पास ये पहले ग्यारहवीं क्लास के अंदर थी, राइट, बारहवीं क्लास में अभी दो तीन साल पहले आई है, तो हमारे पास ना इसके ज़्यादा पी वाई क्यूज़ नहीं है, तो हम इतना क्लेम नहीं कर सकते कि भाई यही Topics बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं Macroeconomics में कर पा रहा हूँ। लेकिन तब भी दो तीन साल के पेपर को देख के और एक आइडिया होता है कि भाई ये टॉपिक सच में इंपॉर्टेंट है, इसकी रेलेवेंस है, उसके बेसिस पे मैं, मैं आपको इस बुक के important topics बता रहा हूँ, जिनकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना। अगर टाइम मिलता है ना तो जो बाकी Topics हैं जो कि मैं इस Video में कवर नहीं कर रहा, इस बुक के हल्का हल्का आइडिया उनका भी ले लेना। लेकिन पहले अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा तो फर्स्ट प्रायोरिटी इन Topics को दो। ओके, तो Indian economy on the eve of independence वाला आपको चैप्टर मिलेगा। ये मैंने यूनिट वाइज नहीं चैप्टर वाइज लगाए हैं। इसके अंदर आप डेमोग्राफिक प्रोफाइल पढ़ लेना, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर पढ़ लेना और फॉरेन ट्रेड, कि हमारा फॉरेन ट्रेड किस तरीके से रहता है जब हमें इंडिपेंडेंस मिल रही होती है उस टाइम पे। ओके, ये चीज़ है। उसके बाद सेकंड चैप्टर है goals of India's development plan. इसके अंदर इकोनॉमिक प्लानिंग हम लोग करते हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स पता होना चाहिए कि भैया फाइव ईयर प्लान हम लेकर आते हैं, उसके लिए प्लानिंग कमीशन सेटअप करते हैं, ठीक है। तो उसके ऑब्जेक्टिव क्या आते हैं फाइव ईयर प्लान के अंदर, पहला पहला five year plan, second five year plan, उसके बेसिकली ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ये हमने Political Science में भी पढ़ा है। नीति आयोग, प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करा नीति आयोग ने, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है agriculture, industry and foreign trade. इसके अंदर हमने कौन-कौन से मेजर्स लिए हैं एग्रीकल्चरल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, यानी रिफॉर्म्स, और इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट है लैंड रिफॉर्म्स, ठीक है, लैंड रिफॉर्म्स। उसके बाद ग्रीन रेवोल्यूशन पता होना चाहिए आपको, इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, positive impact, negative impact. Industrial policy resolution 1956 की मैं कहूँगा बहुत important topic है, कौन-कौन सी चीज़ें इसमें की जाती हैं, अलग-अलग पॉइंट्स हमने पढ़े हैं, तो वो पता होना चाहिए आपको। इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी के बारे में पता होना चाहिए, इसके पीछे के जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो क्या थे, कैसे हम इसको फुलफिल करते हैं, तो टैरिफ्स लगा देते हैं, इंपोर्ट कोटा फिक्स कर देते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें, राइट। उसके बाद एलपीजी वाला आपका चैप्टर आ रहा है, LPG, liberalisation, privatisation and globalisation. इस चैप्टर के अंदर लिबरलाइजेशन क्या होता है, उसको अचीव करने के लिए कौन-कौन से मेजर्स हम लेते हैं वो पता होना चाहिए। डिसइन्वेस्टमेंट पता होना चाहिए क्या होता है, इवन डिसइन्वेस्टमेंट और प्राइवेटाइजेशन में क्या डिफरेंस होता है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। ओके, इसके बारे में भी आप पढ़ लेना अच्छे से। उसके बाद वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ के बारे में थोड़ा बहुत हमने इसमें Political Science में और, अ, Geography में भी पढ़ा है, ठीक है। अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो ना, कोई दिक्कत नहीं है, तब भी आपको ये क्लैरिटी थोड़ी बहुत तो पहले से ही होगी।
आउटसोर्सिंग की अगर हम बात करते हैं तो आउटसोर्सिंग वाला भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है और ये भी हम Geography में पढ़ चुके हैं। तो आउटसोर्सिंग, ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, ये सब तो हम Political Science में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर मैंने ऐड नहीं करा। वैसे भी कॉमन चीज़ें हैं जो कि आप इनके बारे में आई होप जानते ही होंगे, राइट। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन वाला जो चैप्टर है, दिस पर्टिकुलर चैप्टर, ऐसे यहाँ पर क्वेश्चन बन जाएंगे, इसमें डायरेक्ट नहीं बनेंगे। देखो आपसे पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं, आपको ना कोई भी पिक्चर दे देंगे या कोई भी आपको ना डेटा दे देंगे, डेटा बेस्ड क्वेश्चन बन जाते हैं। तो वो इस वाले चैप्टर मतलब इस वाले बुक से आने के चांसेस हैं उसके, ठीक है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन के या डेटा बेस्ड क्वेश्चन के। तो उसको देखकर घबराना नहीं है, देखो पढ़ो और उसको बस आपको ना एक्सप्लेन करना है अपने वर्ड्स में जो भी पूछा है, राइट। इस चैप्टर के अंदर ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में सोर्सेज आ जाते हैं कि sources of human capital formation आप बता दो। तो इसमें हमने अलग-अलग सोर्सेज पढ़े हैं। अब जो भी अलग-अलग सोर्सेज हमने पढ़े हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनेगा, आपसे पूछ, आपसे पूछ लेंगे कि भैया ऑन दी जॉब ट्रेनिंग बता दो आप लोग कि वो कैसे एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, क्या उसका इंपैक्ट पड़ेगा, या एजुकेशन, हेल्थ, इस तरीके से। उसके बाद ये क्वेश्चन भी बन जाता है role and importance of human capital in economic development, क्या रोल है इसका और कौन-कौन से चैलेंजेस है हमारे एजुकेशन में या ओवरऑल ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में, तो चैलेंजेस भी बन सकते हैं। अब ये वाला चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इजी है, इसमें आपको इतना डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जानते हो हेल्थ में अगर खर्चा होगा, एजुकेशन पे होगा, तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ है। और कौन-कौन से चैलेंजेस है हमारे एजुकेशन में, तो आपकी जो अवेयरनेस है उसके बेसिस पे आप इस चैप्टर को आराम से पढ़ पाओगे और कोई भी क्वेश्चन आएगा उसको हल कर पाओगे, राइट। ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है रूरल डेवलपमेंट, इसमें आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से सोर्सेज हैं क्रेडिट के, इंस्टीट्यूशनल, नॉन इंस्टीट्यूशनल, यानी फॉर्मल, इनफॉर्मल। रोल क्या है रूरल बैंकिंग सिस्टम का रूरल डेवलपमेंट में, ये वाला भी बन जाता है कि यहाँ पर आप किस तरीके से, मतलब अगर आप यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज को बढ़ाओगे तो उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा रूरल डेवलपमेंट के ऊपर। नाबार्ड आपको पता होना चाहिए, इसके फंक्शंस, एग्रीकल्चरल मार्केटिंग वाला टॉपिक पूरा पढ़ लेना, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन वाला टॉपिक पूरा पढ़ लेना, और ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में आइडिया ले लेना कि भैया इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं और इसकी कौन-कौन सी लिमिटेशंस हैं, क्योंकि आज भी हम इसको पूरी तरीके से यूज़ नहीं कर सकते हैं, इसकी भी कुछ ना कुछ लिमिटेशंस हैं। ओके, अब नेक्स्ट चैप्टर आ रहा है आपका एम्प्लॉयमेंट वाला। इसमें आपको वर्कर, वर्कर्स के टाइप्स पता होना चाहिए कि वर्कर्स आप देखोगे अलग-अलग टाइप के होते हैं। इवन यहाँ से मैंने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आते हुए देखे हैं, जैसे कि आपसे स्टेटमेंट दे देंगे कि ये पर्सन है जो कि इस पर्टिकुलर काम को कर रहा है, तो आप इस पर्टिकुलर, अ, जो पर्सन है जिसका नाम भी गिवन होगा उसको किस वर्कर की कैटेगरी में डालोगे, किस कैटेगरी में डालोगे, तो ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। तो जो आप जब आप पढ़ रहे हो ना तो उसको समझने की कोशिश करना Economics के अंदर प्रॉपर तरीके से, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे, थोड़े इनडायरेक्ट ही आएंगे, बट वो ईजी हो जाएंगे आपके लिए अगर आपने अच्छे से तैयारी करी है तो।
उसके बाद इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स, ये वाला ना आप एक बार पीवाईक्यू चेक करना, मैं इसके ऊपर Video लेकर आ जाऊंगा। पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, कि यहाँ पर जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, इनफॉर्मल सेक्टर की तरफ जा रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी पिक्चर है, तो उस पिक्चर को देख के आपको वही बताना है। तो ईजी क्वेश्चंस आने वाले हैं, डरने की जरूरत नहीं है, अच्छे से पढ़ो, तैयारी करो, आराम से आपका यहाँ पर अच्छा पेपर जाने वाला है Economics का। लेकिन अच्छे से कवर करना है इन सभी Topics को। एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर आपको एनवायरनमेंट के फंक्शंस पता होना चाहिए, स्पेशली कौन से वाले, एक तो कैरिंग कैपेसिटी और एक अब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है, एक तो होगी आपकी कैरिंग, कैरिंग, कैरिंग कैपेसिटी और एक अब्जॉर्प्टिव, ठीक है, कैपेसिटी। थोड़ा राइटिंग के लिए मुझे माफ़ करना क्योंकि बोलते बोलते फिर लिखता हूँ तो थोड़ी राइटिंग गड़बड़ा जाती है। एनीवेज आपको समझ में आ रहा होगा, carrying capacity, absorptive capacity, right. उसके बाद सस-, ये देखो, ये वाला टॉपिक इजी है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, कैसे आप इसको, अ, बेसिकली, अ, अचीव कर सकते हो, क्या इसका मीनिंग है। तो ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनेगा। इवन इस चैप्टर में ना एयर पोल्यूशन गिवन है, ओजोन लेयर का डिप्लीशन गिवन है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे कि what are the, what is air pollution, explain the causes impacts, ऐसे नहीं बनेगा। आपसे ऐसे बन सकता है कि अगर आप सोलर एनर्जी पे, अ, मतलब सोलर एनर्जी को प्रमोट करोगे या और भी जो रिन्यूएबल सोर्सेज हैं उनको प्रमोट करोगे, राइट, उनको यूज़ करोगे तो अच्छे से हमारी मतलब एनवायरनमेंट को हम सेव कर सकते हैं, एक्सप्लेन करो स्टेटमेंट को, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे जो कि आप आई होप लिख पाओगे कि भाई सोलर एनर्जी का यूज़ कर सकते हैं, विंड का कर सकते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें सरकार कर सकती है और कर चुकी है। ये वाला भी बन सकता है क्वेश्चन जो कि इसी के अंदर आता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर, को इसका मीनिंग क्या है और कौन-कौन से तरीकों से आप इसको अचीव कर सकते हो। उसके बाद आपका आ रहा है लास्ट चैप्टर जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपको टाइम मिलता है तो कंप्लीट चैप्टर इसको कर लेना, राइट। वैसे मैं आपको ये बता दूं, जो चाइना का ग्रेट लीप फॉरवर्ड है ना और ग्रेट प्रोलिटेरियन कल्चरल रेवोल्यूशन है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का, राइट। और एक है डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स। डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स एक तो यहाँ पर जो भी तीनों कंट्री के बारे में गिवन है उनको कंपेयर करते हुए अलग-अलग फील्ड्स में, इंडिया, पाकिस्तान एंड चाइना, यहाँ पर डेटा बेस्ड क्वेश्चन बनने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। तो आपको डेटा दे देंगे, इवन ऐसा क्वेश्चन आ भी चुका है और आपको फिर बताना पड़ेगा जो भी क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि कंपेयर करो कि भाई इंडिया इस चीज़ में थोड़ा पीछे क्यों है या चाइना आगे क्यों है, ठीक है, पाकिस्तान क्यों इतना पीछे है, आपको बताना पड़ेगा। तो अगर आप इस Video के नीचे जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे कि सर वन शॉट वीडियोस लेकर आ जाइए, complete explanation of both the, both the basically books, ठीक है, बोथ दी बुक्स मैक्रो और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, तो मैं लेकर आ जाऊंगा साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर्स। वहां पर मैं आपको पीवाईक्यूज दिखा दूंगा कैसे क्वेश्चंस आए हैं, ताकि आप ये चेक कर पाओ कि इन Topics से जो कि मैंने आपको इस Video में बताए हैं उनसे कैसे क्वेश्चन बनेंगे और आपको उनके आंसर्स कैसे लिखने हैं, कैसे प्रेजेंट करना है फाइनल एग्जाम में।
आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी और आप इन सभी के सभी जो भी important topics हैं, topics हैं इनकी अच्छे से प्रिपरेशन करोगे, ठीक है। चलिए फिर अब मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट Video के अंदर। Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और बोल देना उनको Economics में डरने की जरूरत नहीं है, इन Topics को कर लो, आसानी से आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। मिलता हूं नेक्स्ट Video में। ये है इस Video का end. Thanks for watching and as always God bless you all.